नमस्कार दोस्तों, मैं शोभित निगम आपके अपने यूट्यूब चैनल nathstudy पर आपका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे, और क्योंकि आप उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं और वर्दी लेने के लिए तैयार हैं और वर्दी लेने के लिए तैयार हैं। तो आइए, हम आपको बताए थे कि दिशा और दूरी पढ़ा रहे थे और दिशा और दूरी में हम आपको पुलिस में जो आया हुआ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, हमारे पास कुछ ही क्वेश्चन उपलब्ध हैं जो हम आपको उत्तर प्रदेश पुलिस में जो आए हैं उनको कराने जा रहे हैं। क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है, लाजवाब है। क्वेश्चन को देखिए, समझिए और आप मेहनत करिए कि इसी प्लेटफार्म पे इसी तरह के क्वेश्चन को हमें लगा करके और इससे बढ़िया बढ़िया, इससे टफ टफ क्वेश्चन लगा करके हमें उत्तर प्रदेश पुलिस में नंबर हमें लाना है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में आया हुआ दो हज़ार सत्ताईस एक दो हज़ार उन्नीस को आया था। ये क्वेश्चन है आपका कि वाई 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 छः मीटर पश्चिम की ओर चला, दाएं मुड़ा और आगे आठ मीटर चला। अपने शुरुआती बिंदु पर वापस जाने के लिए उसी उसकी यात्रा करने में सबसे छोटी दूरी क्या होगी? ठीक है, देखिए वाई छः मीटर पश्चिम की ओर चला, हम आपको क्या बताए थे कि पश्चिम दिशा किधर जाएगा, इधर, और कितना चला, छः मीटर, छः मीटर पश्चिम चला। उसके बाद कह रहा है कि दाएं मुड़ा और आठ मीटर चला, दाएं मुड़ा और आठ मीटर। अच्छा पश्चिम से देखिए यहाँ पे हम आपको बताए थे, फिर आज बता रहे हैं क्योंकि हमें क्वेश्चन नहीं गलत करना। देखिए जब इधर से दाएं मुड़ेंगे तो इधर जाएंगे, इधर से दाएं मुड़ेंगे इधर जाएंगे, और इधर से दाएं मुड़ेंगे तो इधर। अब ये दिशा कौन सी है, पश्चिम है, तो पश्चिम से हम दाएं मुड़ेंगे, दाएं मुड़ेंगे तो किधर, ऊपर जाएंगे, उत्तर की ओर। और कितना चला है, आठ मीटर। कितना चला है, आठ मीटर। वाई वाई एक व्यक्ति है, एक बिंदु से छः मीटर चला, छः मीटर पश्चिम की ओर चला, यहाँ से दाएं मुड़ा और आठ मीटर चला, दाएं मुड़ा आठ मीटर चला। पूछ रहा है, पूछ रहा है कि शुरुआती बिंदु पर वापस जाने के लिए, यानी कि इस बिंदु पर यहाँ से वापस जाने के लिए उसे न्यूनतम दूरी कितनी तय करनी पड़ेगी, कितनी न्यूनतम दूरी तय करनी पड़ेगी, यही आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो आप निकाल लेंगे। हम आपको बताए थे, इसीलिए हम पहले आपको क्या कराएं, पहले हम आपको क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कराएं। देखिए अब यहाँ से देखने से क्या लग रहा है, ये आपका आधार हो गया, ये क्या हो गया, आधार हो गया, ये क्या हो गया आपका लंब हो गया, ये आपका लंब हो गया, ये आपका कर्ण है। क्या है, कर्ण है। जब ये आपका आधार है, ये लंब है, ये कर्ण है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे आपका क्या लगेगा, पाइथागोरस प्रमेय। और आपको पता है कि पाइथागोरस प्रमेय पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है? कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का आधार का स्क्वायर। ठीक है, देखिए हम आपको क्या बताएं, पाइथागोरस प्रमेय से क्वेश्चन बताए हैं और एग्जाम में आया हुआ है। किस एग्जाम में? 2019, 27 एक 2019 के एग्जाम में उत्तर प्रदेश पुलिस में आया हुआ है। देखिए लंब क्या है आपका 8 मीटर, 8 का स्क्वायर। आधार क्या है? 6 का स्क्वायर। अब इनको जोड़ देंगे, आठ अठाए चौसठ, छह छह के छत्तीस, छह छह के छत्तीस, दोनों जोड़ेंगे तो 100 आएगा। कितना आएगा? दोनों जोड़ेंगे तो 100 आएगा। और कित, किसके बराबर? कर्ण के स्क्वायर के बराबर। तो कर्ण बराबर, कर्ण बराबर क्या आएगा भैया? कर्ण, कर्ण बराबर आ जाएगा आपका 10, कर्ण बराबर आ जाएगा 10। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितना? 10। कितना हो जाएगा? 10 मीटर। यही आपसे पूछा गया है। देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन आया था, कितना आसान क्वेश्चन, कुछ नहीं करना है। क्या करना है हमें? ये दिया गया है 6 मीटर पश्चिम की ओर चला दिए, 8 मीटर, 8 मीटर कह रहा है दाएं घुमा तो उत्तर की ओर चला दिए, और यहाँ से शुरुआती बिंदु की दूरी पूछा गया है और हम निकाल लिए, कर्ण निकाल लिए, कितना आया है? 10 मीटर। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो कितना होगा? ये दूरी कितनी हो जाएगी? ये कर्ण बराबर हो जाएगा 10 मीटर। कितना हो जाएगा? 10 मीटर। यही इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो इस तरह से हम प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और यही आपके एग्जाम में आया हुआ है, उत्तर प्रदेश पुलिस के एग्जाम में आया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, और कौन सा क्वेश्चन आया है, कैसे उसको लगाया जाएगा। बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। जो बताया गया है, जो पढ़ाया गया है, उससे बाहर के क्वेश्चन नहीं आए हैं आपके एग्जाम में, उससे बाहर के क्वेश्चन नहीं आए हैं। और आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, गांव ए गांव बी गांव बी के पश्चिम में है, गांव ए गांव बी के पश्चिम में है, जो गांव सी के दक्षिण में है, जो गांव डी के पश्चिम में है, गांव डी के सापेक्ष गांव ए किस दिशा में है, गांव डी के सापेक्ष गांव ए किस दिशा में है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन दिया गया। देखिए क्या कह रहा है कि गांव ए गांव बी के पश्चिम में है। अब गांव ए हम इसको बना दिए हैं, और गांव बी के पश्चिम में है तो यानी कि बी कहाँ होगा? बी यहाँ पे होगा। गांव बी के पश्चिम, गांव ए गांव बी के पश्चिम में है, है ना, गांव ए गांव बी के पश्चिम में है, ये बात कही गई है। अगला कह रहा है जो, जो सी के दक्षिण में है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज समझने वाली है, जो और और, जो और और, ये Reasoning का बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है। कैसा शब्द है? बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है। जो, जो मतलब दूसरे व्यक्ति की बात हो रही है, किसके? दूसरे व्यक्ति की, और और मतलब पहले व्यक्ति की। किसकी बात कर रही है? पहले व्यक्ति की। जो मतलब दूसरा और मतलब पहला। बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है, दोनों शब्द है ये। इनमें जो उलझा वो गया, इसमें जो उलझा वो गया। तो देखिए क्या कह रहा है कि गांव ए गांव बी के पश्चिम में है जो गांव सी के दक्षिण में है, जो गांव सी के दक्षिण में, यानी कि कौन? दूसरा, दूसरा कौन? बी, दूसरा कौन? बी। किसके पश्चिम में है? गांव सी के, गांव सी के दक्षिण में है, गांव सी के दक्षिण में है। देखिए गांव सी के दक्षिण में है। अब कह रहा है जो गांव डी के पश्चिम में है, जो गांव डी के पश्चिम में है कौन? कौन? यानी कि दूसरा, इनके इनके बीच में दूसरा कौन है? दूसरा आपका सी है। जो गांव डी के पश्चिम में है, जो गांव डी के पश्चिम में है, जो गांव डी के पश्चिम में कौन? सी। जो गांव डी के पश्चिम में है कौन? सी। अब पूछ रहा है आपसे, पूछ रहा है गांव डी के सापेक्ष गांव ए की दिशा में है, गांव डी के सापेक्ष गांव ए की दिशा में। अब देखिए गांव डी के सापेक्ष गांव ए किस दिशा में है, किस दिशा में है? ये कौन सी दिशा होगी? आप बताइए कौन सी दिशा होगी? ये कौन सी दिशा होगी? ये कौन सी दिशा होगी? ये दिशा होगी दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण और पश्चिम किस ऑप्शन में दिया है? दक्षिण और पश्चिम ऑप्शन नंबर चार में। ये कौन सी दिशा होगी? दक्षिण और पश्चिम। कितना आसान क्वेश्चन दिया, कितना बढ़िया क्वेश्चन दिया। देखिए फिर से समझ लीजिए, देखिए घबराने की जरूरत नहीं इसमें। देखिए क्या कहा गया, गांव ए गांव बी के, गांव ए गांव बी के कहाँ पे है? पश्चिम दिशा में है। गांव ए गांव बी के पश्चिम में है, जो, जो मतलब बी, जो मतलब बी सी के दक्षिण में है, जो डी के, जो मतलब डी के, डी के पश्चिम में है, यानी कि कौन? सी डी के पश्चिम में है। पूछ रहा है गांव डी के सापेक्ष गांव ए किस दिशा में है? गांव डी के सापेक्ष गांव ए, गांव डी के सापेक्ष गांव ए किस दिशा में है? किस दिशा में है? आपका दक्षिण और पश्चिम दिशा। तो आपका आंसर हो जाएगा दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण और पश्चिम, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जो आपकी ये भी आपके पुलिस के एग्जाम में आया हुआ। देखिए थोड़ा सा भी डरने की जरूरत नहीं है, पेपर एकदम मतलब Reasoning है तो बहुत ही बढ़िया आता है और आप आसानी से कर लेंगे, पूरा का पूरा नंबर इसमें स्कोर कर सकते हैं और यही आपको सिलेक्शन दिलाएगा। चलिए अगला देखिए, अगला कह रहा है यक्स दक्षिण में, यक्स पंद्रह मीटर दक्षिण में चला। यक्स एक व्यक्ति है जो पंद्रह मीटर दक्षिण में चला, दक्षिण में चला, बाएं मुड़ा और पंद्रह मीटर चला, और बाएं मुड़ा और पंद्रह मीटर चला। अब बताइए वह शुरुआती स्थिति से कितनी दूरी और किस दिशा में है। कितना बढ़िया क्वेश्चन दिया गया, इससे बढ़िया टफ टफ क्वेश्चन आपको कराया गया और ये तो एकदम आसान दिया गया। यक्स, यक्स दक्षिण दिशा में चला, यक्स एक व्यक्ति है, यक्स एक व्यक्ति है और दक्षिण दिशा में चला है, यक्स एक व्यक्ति है और दक्षिण दिशा में चला है, ये आपका दक्षिण दिशा में चल दिया, यहाँ से एक बिंदु से चला यक्स और कहाँ पहुंचा? दक्षिण दिशा में किसी बिंदु पर पंद्रह मीटर तक पहुंचा। कहाँ तक? पंद्रह मीटर तक चला। फिर उसके बाद कह रहा है बाएं मुड़ा। अब बताइए ये आपकी दिशा है, इतना बढ़िया से बताया गया है। अब छूटने वाला है, ये आपका दक्षिण है, बायां घूमेंगे तो किधर घूमेंगे, बायां घूमेंगे तो किधर घूमेंगे, ऊपर घूमेंगे। बायां मतलब इधर घूमेंगे, बायां मतलब इधर घूमेंगे, ये घड़ी के विपरीत दिशा में। अब ये कह रहा है कि बाएं घूमा कितना चला, बाएं घूमा कितना चला, पंद्रह मीटर। कितना चला, पंद्रह मीटर चला।
पंद्रह मीटर इसको चला दिए। इसके बाद फिर कह रहा है, इसके बाद फिर कह रहा है कि बाएं मुड़ा और आगे पंद्रह मीटर, फिर बाएं मुड़ा और पंद्रह मीटर चला, यानी कि फिर बाएं मुड़ा और पंद्रह मीटर चला, पंद्रह मीटर फिर चला, पंद्रह मीटर फिर चला, हम पंद्रह मीटर चला दिए। फिर कह रहा है अब कि वह शुरुआती स्थिति से कितनी दूरी और किस दिशा में। हाँ, ये शुरुआती स्थिति है ना, यही शुरुआती स्थिति है ना। यहाँ से कह रहा है कि ये किस दिशा में और कितनी दूरी पर चला, तो ये किस दिशा में चला, ये किस दिशा में जा रहा है, पूर्व की ओर। कौन सी दिशा है ये, ये कौन सी दिशा है, पूर्व की है, ये आपका पूर्व हो गया। और कितना चला, पंद्रह ये है तो ये पंद्रह होगा, क्योंकि ये पंद्रह है तो ये भी पंद्रह है, और ये पंद्रह होगा तो ये भी आपका पंद्रह मीटर होगा। कितना होगा, पंद्रह मीटर, यानी कि पंद्रह मीटर पूर्व दिशा, पंद्रह मीटर पूर्व दिशा, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी में, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। जो एग्जाम में आया हुआ वही क्वेश्चन आपको करा रहे हैं हम, कुछ ही क्वेश्चन है हमारे पास, उनको हम सॉल्व करा रहे हैं आपको, ताकि आपको ये पता चले कि एग्जाम में क्वेश्चन आते कैसे हैं। ठीक है, चलिए आगे दिया है कि दक्षिण पूर्व की ओर मुख करके मुख किए हुए एक व्यक्ति 45 डिग्री घड़ी 45 डिग्री पर घड़ी की सुई की दिशा में मुख घड़ी की दिशा में घड़ी की सुई की दिशा में मुड़ जाता है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं पहले, इसको मिटा दिया जाए फिर क्वेश्चन को करते हैं। ठीक है, चलिए देखिए, कह रहा है कि दक्षिण पूर्व की ओर, अब बताइए, देखिए दक्षिण पूर्व है, ये है ना दक्षिण पूर्व, यही आपका दक्षिण पूर्व, यही क्या है दक्षिण पूर्व। अब देखिए दक्षिण पूर्व, अब हम इसको ऐसे कर दिए दक्षिण पूर्व, ठीक है, दक्षिण पूर्व की ओर मुख किया हुआ है, यही आपका, यहीं पे हम सॉल्व कर देते हैं। दक्षिण पूर्व की ओर मुख किया हुआ, ये आपका दक्षिण पूर्व है, इधर मुख किया हुआ है। फिर कह रहा है कि, कि 45 डिग्री घड़ी पर ये 45 डिग्री है आपका, ये कितना है 45 डिग्री है, ये आपका 45 डिग्री है। इसके बाद कह रहा है कि घड़ी की दिशा में मुड़ जाता है और फिर वह 180 डिग्री पर घड़ी की सुई की दिशा में मुड़ जाता है। अब भाई दक्षिण पूर्व ही है, 45 डिग्री घुमा तो यहाँ पे आ गया, 45 डिग्री घुमा तो कहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया। अब यहाँ से कह रहा है 180 मीटर, 180 डिग्री घड़ी की दिशा में घुमा, तो ये आपका 50 है, ये आपका 90 है, ये आपका 90, 180 हो गया। ये 45 घुमा ही था, ये 45 घुमा, ये 45 घुमा, यहाँ पे पहुंचा, और यहाँ से फिर हम क्या करिए, यहाँ से फिर हम घुमा दिए 180। हाई टोटल दूरियां कितनी है, टोटल है आपका 180 डिग्री। ये भी आपका एक सौ, एक सौ अस्सी है, तो टोटल घूम लिया। अब पूछा गया है, पूछा गया कि अब उसका मुख किस दिशा की ओर है। अब बताइए यहाँ पे पहुंचा है वो, कहाँ पहुंचा है, यहाँ पे पहुंचा है, यहाँ से किस दिशा में है, ये कौन सी दिशा है, ये आपका उत्तर दिशा है। कौन सा दिशा है, उत्तर दिशा है। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में। बहुत ही आसान, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। ठीक है, देखिए अब सिर्फ समझ लीजिए, एक व्यक्ति है दक्षिण की ओर मुख किया, ये दक्षिण दक्षिण पूर्व की ओर मुंह है, यहाँ से 45 डिग्री चला है, यहाँ से 45 डिग्री चला दिए, 45 डिग्री चला घड़ी की दिशा, घड़ी की सुई की दिशा में, तो घड़ी की सुई की दिशा यही है, 45 डिग्री हम घुमा दिए। इसके बाद कह रहा है कि 180 डिग्री घड़ी की सुई की दिशा में घुमा, घड़ी की सुई की दिशा में 180 घुमा दिए हम। अब कह रहा है कि वह किस ओर मुख किए हुए है, तो किधर, ये कौन सा मुख है, ये किधर है, उत्तर की ओर। तो क्या हो जाएगा आंसर आपका, उत्तर की ओर, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे देखिए अगला क्वेश्चन, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन दिया गया है आपके एकदम एग्जाम में, एकदम हलवा जिसको बोलते हैं, एकदम हलवा, ऐसा ही क्वेश्चन दिया गया, बहुत बड़ा नहीं है। ठीक है, बस आप अपने ऊपर संयम रखिए, तैयारी को मजबूत करिए, धीरे धीरे सफलता की जो आपकी तैयारी है धीरे धीरे आपको सफलता की ओर ले जाएगी। बस मेहनत की जरूरत है, बिना मेहनत के ये कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन देखिए। अतुल उत्तर की ओर पांच मीटर चलता है, अतुल उत्तर की ओर पांच मीटर चलता है, हम उत्तर की ओर पांच मीटर चला दिए, उत्तर की ओर पांच मीटर चला दिए, उत्तर की ओर पांच मीटर ये आपको चला दिए उत्तर को, किसको, अतुल को हम पांच मीटर उत्तर की ओर चला दिए। अब ये है आपका पांच मीटर। ठीक है, आगे कह रहा है कि और बाईं ओर मुड़ जाता है। अब बताइए बाईं ओर मुड़ेगा उत्तर से तो किधर मुड़ेगा, ये आपका दायां है, बायां इधर मुड़ेगा। और कितना चला, कितना चला, कह रहा है बाईं ओर, बाईं ओर मुड़ जाता है। तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर चलने के बाद, अब ये मीटर में है, ये मीटर में, किलोमीटर में है, किलोमीटर ऐसे लिख लीजिए, किलोमीटर, ये आपका पांच किलोमीटर है। तीन किलोमीटर चलने के बाद, अब तीन किलोमीटर इसको चला देते हैं हम, तीन किलोमीटर चलने के बाद, तीन किलोमीटर चलने के बाद, चलने के बाद वह दाईं ओर मुड़ जाता है और पाँच, और पाँच किलोमीटर चलता है। अब यहाँ से देखिए ये बायां घुमा है ना, दायां घूमेगा, पश्चिम से हम दायां घूमेंगे, दायां घूमेंगे तो इधर जाएंगे। और कितना चला, कितना चला, पाँच किलोमीटर, यानी कि पाँच किलोमीटर ये चला। कितना चला, पाँच किलोमीटर। अब देखिए पूछा क्या गया है, अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है। अब प्रारंभिक बिंदु क्या है, ये है। प्रारंभिक बिंदु कौन सा है, ये है। किस दिशा में है, किस दिशा में, तो ऐसे निकाल लीजिए। ये कौन सा दिशा होगा, इधर जाएंगे, इधर जाएंगे तो ये कौन सा दिशा होगा, ये कौन सा दिशा होगा, ये दिशा होगा उत्तर पश्चिम। तो क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम। क्या होगा आंसर आपका, उत्तर पश्चिम। क्या होगा आंसर, उत्तर पश्चिम। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कितना, अब ये नहीं कहा गया है कि किस ओर मुख किया हुआ है, अगर किस कहता किस ओर मुख किया तो उत्तर ओर हो जाता, और कह रहा है कि प्रारंभिक बिंदु से, तो प्रारंभिक बिंदु से इसकी दूरी हम तुरंत बता देंगे क्या होगा। प्रारंभिक बिंदु से, प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है, तो उत्तर पश्चिम की ओर है। देखिए ये कहाँ जा रहा है, ये उत्तर पश्चिम की ओर जा रहा है। ये किधर जा रहा है, ये उत्तर पश्चिम की ओर जा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम। किस ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर बी में, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम। ठीक है, तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। कितना बढ़िया क्वेश्चन दिया गया, ऐसे क्वेश्चन बहुत कराए हैं आपको।
ऐसे क्वेश्चन दो वीडियो में बहुत कराए हैं तो आपके लिए कैसा लगेगा, एकदम हलवा लगेगा। तो इसको समझने के लिए मेरा पिछला दो वीडियो आप जरूर देखें। जब दोनों वीडियो पिछला आप देख लेंगे तो आपको तुरंत दिशा और दूरी में आपको क्वेश्चन नहीं फंसेगा। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन और भी देखते हैं, और भी दिया गया है, और भी देखते हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं उनको हम क्वेश्चन को आपको करा रहे हैं। चलिए बहुत जबरदस्त बढ़िया क्वेश्चन दिया गया है। एक घड़ी में समय चार पैंतीस बज रहे हैं। अब देखिए घड़ी है, घड़ी हम बना देते हैं, ये घड़ी हो गया, ये आपका बारह है, ये छः है, ये तीन है, ये नौ है, ये है आपका चार, ये है पाँच, सात, आठ, दस, ग्यारह, एक, दो। ये आपका घड़ी है और कह रहा है घड़ी में चार बजकर चार बजकर पैंतीस मिनट हो रहा है, चार बजकर पैंतीस मिनट, ये आपका चार है और पैंतीस मिनट जाएगा तो देखिए थोड़ा सा किधर जाएगा, ये आपका घंटे की सुई होगी, ये घंटे की सुई चार पे है ना, ये घंटे की सुई हो गई और ये मिनट की सुई पैंतीस कह रहा था, ये, ये, ये आएगा, क्या आएगा, यही आएगा। ये आपके घंटे की सुई हो गई, ये मिनट की सुई। अब कह रहा है कि एक घड़ी में समय चार बजकर पैंतीस मिनट हो रहे हैं, यदि मिनट की सुई घंटे की सुई की दिशा में दो सौ सत्तर चली जाती है, किसकी सुई, मिनट की सुई, किसके दिशा में, घंटे की दिशा में, घंटे की दिशा ये है, मिनट की सुई, अरे घंटे की दिशा हो चाहे मिनट की दिशा हो चाहे सेकंड की दिशा हो, घड़ी की सुई हमेशा एक ही दिशा में चलती है। किस दिशा में, एक ही दिशा में चलती है, किसमें, दक्षिणावर्त में। ठीक है, तो ये आपका ये जो कहा गया थोड़ा सा फंसाने के लिए कह दिया गया कि घंटे की सुई की दिशा में, अरे भैया मिनट की सुई हो चाहे घंटे की सुई हो, एक ही दिशा में नहीं चलेगी, एक ही दिशा में नहीं चलेगी। तो है क्या है, ये घंटे की सुई चला, अभी कितना चला, दो सौ सत्तर। अब बताइए एक मिनट में कितने, कितने मिनट डिग्री का कोण बनता है, तीस, एक मिनट में छह डिग्री का, तो हम इसे जोड़ देंगे तो लगभग आपकी घंटे मिनट की सुई, अब ये देखिए दूसरा, दूसरा फिगर बनेगा, एक दूसरा फिगर ये बनेगा, दूसरा फिगर आपको बना देते हैं, ये आपका एक्चुअल टाइम है। ठीक है, अब यहाँ पे जब घंटे की सुई चली है, ये आपका बारह है, छह है, तीन है, नौ है, ये आपका ग्यारह हो गया, ये दस हो गया, ये आठ हो गया, ये आपका सात हो गया, ये पाँच हो गया, ये चार हो गया, ये दो हो गया, ये आपका एक हो गया, बारह। ठीक है, ये आपका सुई है। अब कह रहा है कि मिनट की दो सौ दो सौ सत्तर घूम रही है, कितना घूम रही है, दो सौ सत्तर घूम रही है। अब थोड़ा, अब देखिए यहाँ पे कोड नहीं निकालना है, आप तुरंत घड़ी पे मत जाइए, कैलेंडर पे जाइए, उस पे जाइए, दिशा में जाइए।
क्योंकि आपको दिशा ही पूछा गया। लास्ट में क्या पूछा गया? दिशा ही पूछा गया है कि घंटे की सुई किस दिशा में, किस दिशा को इंगित करती है। तो आप घड़ी पे नहीं जाइए, घड़ी का क्वेश्चन हमें नहीं लगाना है। जब घड़ी पढ़ाया जाएगा तो घड़ी का क्वेश्चन लगाया जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, हमें कह रहा है कि 270 डिग्री घुमा है। अब देखिए 270 अगर घूमेगा तो 270 घूमेगा तो घंटे की सुई लगभग यहाँ पे आ जाएगी। कहाँ आ जाएगी? यहाँ पे आ जाएगी, ये ऐसे चढ़ जाएगी, इसके ऊपर आ जाएगी। और मिनट की सुई लगभग यहाँ पे आएगी। कहाँ पे आएगी? कहाँ इसकी 270 घुमाना है, 360 डिग्री का होता ही है। 360 डिग्री, एक दो दो डायल, एक डायल में 30 मिनट, एक डायल में 30 डिग्री, एक डायल में 30 डिग्री, 60 डिग्री घटा दिए हम, 60 डिग्री घटा दिए, अब 15 डिग्री लगभग हमें यहाँ पे घटाएंगे तो 75 के लगभग हो गया, हम एग्जैक्ट नहीं बता रहे हैं, 75 हो गया। अब 75 घटा देंगे तो 270, 360 में से इधर घुमाएंगे तो लगभग यहाँ पे आएगा। कहाँ आएगा? यहीं पे लगभग आएगा। हम यहाँ पे इसको कर दिए हैं। अब कह रहा है, अब कह रहा है कि घंटे की सुई किस दिशा में है, तो घंटे की सुई या घंटे की सुई देखिए, घंटे की सुई दिशा में कोई परिवर्तन नहीं है, दिशा में कोई परिवर्तन नहीं है, यानी कि घंटे की सुई अब भी किस दिशा में है? अब भी दक्षिण, दक्षिण और पूर्व। किस दिशा में? दक्षिण पूर्व दिशा में। किस दिशा में है? दक्षिण पूर्व दिशा में। तब भी वही था और अब भी यही है, तब भी वही था, अब भी यही है, कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। आपका आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण पूर्व। समझ में आया? बहुत बस कितने लोग घड़ी और दिशा दोनों देख करके घबरा जाएंगे, लेकिन घबराने वाली कोई बात नहीं है, एकदम आसान क्वेश्चन दिया गया। देखिए फिर से समझ लीजिए, कह रहा है 4:35 का समय हो रहा है और घंटे की सुई मिनट की, घंटे की सुई मिनट की सुई घंटे की सुई की दिशा में। अरे भैया कोई दिशा रहे, दिशा कोई सुई रहे, एक ही दिशा में चलती है। तो कह रहा है उसको छोड़ दीजिए। अब मिनट की सुई एक दो सौ सत्तर डिग्री घूमी है, 270 डिग्री हम घुमा दिए, लगभग मिनट की सुई यहाँ पे आ जाएगी, मिनट की सुई यहाँ पे आ जाएगी और यहाँ पे आएगी तो पूछा गया घंटे की सुई की दिशा कौन सी होगी, तो घंटे की सुई की दिशा क्या होगी? यही होगी, दक्षिण पूर्व ही होगी। और दक्षिण पूर्व पहले भी था और अब भी होगा, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व, option number A, option number इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए अगला क्वेश्चन दिया है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रबुद्ध दीपाली सुबह के समय एक दूसरे की ओर मुख करके, एक दूसरे की ओर मुख करके मुख किए हुए खड़े होकर बात कर रहे हैं, <coughs> मुख करके बात कर रहे हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रबुद्ध और दीपाली सुबह के समय एक दूसरे की ओर मुख करके खड़े हैं, खड़े होकर बात कर रहे हैं। यदि कोई एक व्यक्ति पंक्ति में उसमें शामिल हो जाता है तो उस पंक्ति और प्रबुद्ध की परछाई के बीच, जब एक व्यक्ति शामिल हो जाता है तो पंक्ति और प्रबुद्ध की परछाई के बीच अधिक कोण 135 का हो जाएगा। दीपाली किस ओर मुख किए हुए खड़ी है, दीपाली किस ओर मुख किए हुए खड़ी है, ये हमें बताना है, दीपाली किस ओर मुख किए हुए है। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। पहले कह रहा है सुबह की ओर, अब देखिए ये पूरब दिशा है, पूरब दिशा है, सुबह की ओर, सुबह सुबह के समय मुख करके कौन कौन, प्रबुद्ध और दीपाली। तो यहाँ पे हम लिखते हैं प्रभुत्व प्रबुद्ध को, और यहाँ पे हो गया आपका दीपाली, ये हो गया दीपाली। आमने सामने मुख्य खड़े हुए हैं, सुबह का समय है। अब इनमें एक बीच एक व्यक्ति और आ जाता है, कोई व्यक्ति है आ जाता है तीसरा, हमें पता नहीं है, तीसरा व्यक्ति लिख लीजिए, तीसरा व्यक्ति, तीसरा व्यक्ति आ गया। ये दोनों एक दूसरे की ओर मुख करके खड़े हैं और तीसरा व्यक्ति आ जाता है बीच में, इसमें शामिल हो जाता है, यही बात कही गई है। और इसमें कह रहा है तब, तब प्रभुत्व और प्रबुद्ध के बीच, प्रबुद्ध और प्रबुद्ध के बीच अधिक कोण। अब अधिक कोण हम बनाएंगे, ये है मान लीजिए प्रबुद्ध। अब इनके बीच 135 डिग्री का अधिक कोण बनता है, तो ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा, लेकिन ये ऐसे बनेगा। अब कह रहा है कि दीपाली का मुख किस दिशा में है, दीपाली का मुख किस दिशा में है। जब 135 डिग्री का कोण बनाएंगे तो प्रभुत्व को इधर नहीं बनाएंगे, क्यों? क्योंकि उसकी परछाई कहाँ जाएगी, उसकी परछाई उसके पीछे जाएगी। कहाँ जाएगी? उसके पीछे जाएगी, यानी कि परछाई उसका इधर जाएगी। तो ये फिगर नहीं बनके ये फिगर बनेगा, ये हो जाएगा प्रबुद्ध, ये हो जाएगा प्रबुद्ध, और ये हो जाएगा तीसरा, ये हो जाएगा आपका दीपाली, दीपाली, दीपाली है ना, ये हो जाएगी दीपाली, और यहाँ पे आ जाएगा तीसरा व्यक्ति। अब इसके और इसके परछाई के बीच, इसके और इसके परछाई के बीच है, ये है, एक पंक्ति में खड़े हैं ये सब। किस पंक्ति में? एक पंक्ति में खड़े हैं, ये पहला बिंदु है, दूसरा है, तीसरा बिंदु, एक पंक्ति में खड़े हैं, एक पंक्ति में खड़े हैं, ये हो गया प्रबुद्ध। अब इसकी परछाई जो है, इसकी परछाई से 135 डिग्री का कोण बनता है, ये प्रबुद्ध की परछाई है।
ये प्रबुद्ध की परछाई कितने डिग्री का? 135 डिग्री का, 135 डिग्री का कोण बनता है। अब कह रहा है तो बताइए दीपाली का मुख किस दिशा में है? दीपाली का मुख किस दिशा में है? तो दीपाली का मुख बताइए। अब इसको भुला जाइए, ऐसे बनेगा ही नहीं क्योंकि इसकी परछाई इसके पीछे बनेगा। अब हम जब इसको जब खड़ा करेंगे, प्रबुद्ध को खड़ा करेंगे तो इसके पीछे इसकी परछाई हो जाएगी, हो जाएगी ना, क्योंकि कहाँ देख रहे हैं? पहले सुबह सुबह का मौसम है, सुबह सुबह का मौसम है, एक दूसरे के ओर देख रहे हैं। अब 135 डिग्री कह रहा है दीपाली किस ओर देख रही है? दीपाली है ना देख रही है। दीपाली कहाँ देख रही है? यहाँ से, यहाँ से ही देख रही है। देखिए यहाँ से ये देख रही है, तो इधर देख रही है, किसको देख रही है? प्रबुद्ध को देख रही है। किसको? या इसको देखे या इसको देखे, दिशा एक ही होगी। कौन सी दिशा होगी? दक्षिण पश्चिम। कौन सी दिशा होगी? दक्षिण और पश्चिम। कौन सी दिशा होगी? दक्षिण और पश्चिम। यही इसका राइट आंसर जाएगा, option number, option number D, option number D इसका राइट आंसर आएगा। फिर से समझिए, देखिए कह रहा है कि दो व्यक्ति दीपाली और प्रभुत्व सुबह के समय एक दूसरे की ओर मुख करके खड़े हैं, एक दूसरे की ओर मुख करके बात कर रहे हैं, एक तीसरा व्यक्ति आ जाता है, तीसरा व्यक्ति शामिल होता है, तब प्रभुत्व और प्रभुत्व की परछाई के बीच 135 अंश का कोण बनता है, 135 अंश का कोण बनता है। कह रहा है दीपाली का मुख किस दिशा की ओर है? दीपाली का मुख किस दिशा की ओर है? किस दिशा की ओर है? इनको हम सीधा करेंगे, इनको हम तिरछा कर देंगे। क्यों? क्योंकि 135 अंश का कोण बन रहा है और ये सब एक ही पंक्ति में, सीधी पंक्ति में खड़े हैं ना। तो 135 का पूरा पूछ रहा है दीपाली, दीपाली किस दिशा में है? दीपाली दक्षिण दिशा की ओर मुख करके खड़ी है। ठीक है, ये सब प्रश्न आपके एग्जाम में आए हुए थे। ठीक है, ये सब प्रश्न आपके एग्जाम में आए हुए थे। तो आपको क्या करना है, आपको देखिए एक सेट में तीन, एक सेट में दो, हम तीन सेट लाए थे जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में हुए थे। एक सेट में तीन, एक सेट में दो, एक सेट में दो, ऐसे क्वेश्चन आए। हम बताए थे आपको दो से तीन चार क्वेश्चन तक आपके एग्जाम में मिल सकते हैं दिशा और दूरी को। और हम आपको बताए हैं कि अब से जो भी चैप्टर हम आपको पढ़ाएंगे उसमें आपको बताया जाएगा कि किस चैप्टर से कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं, उस पर आपको कमांड बनाना है ताकि आपका एक भी क्वेश्चन मिस ना हो। क्योंकि हम शुरू से ही कहते हैं कि Reasoning ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप मारेंगे जितना आएगा, तिरपन पचपन क्वेश्चन जो भी आएगा वो पूरा मारेंगे। क्या क्या है? मानसिक अभियोग्यता, और क्या है Reasoning में? मानसिक अभिरुचि, उपलब्ध बुद्धि, बुद्धि लब्धि और तार्किक क्षमता। कुल मिला करके आपका आने वाला है लगभग तिरपन से पचपन क्वेश्चन। अब पचपन क्वेश्चन आएगा तो Reasoning ऐसा सब्जेक्ट है कि आप पचपन में बावन तिरपन तो करेंगे ही करेंगे, आए न आए बात की बात है। तो जब करेंगे तो हम आपसे हाथ जोड़कर विनती करते हैं कि सिलेक्शन लेना है तो सही क्वेश्चन करिए। ठीक है, सही क्वेश्चन करिए। क्वेश्चन को जब करना है तो उसको सही करिए, और सही करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, और मेहनत हम दोनों साथ करेंगे। ठीक है ना, मेहनत साथ दोनों करेंगे और आपको वर्दी पहना करके रखेंगे। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारती।